थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा उसका भी स्क्रीन ऐसे हल्का सा, और इसको फुल कर दो, मीडिया प्लेयर फुल कर दो। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि आपको हम बता दें कि अगर हम Voice of Azamgarh community radio की बात करें तो ये Azamgarh क्षेत्र का एकमात्र रेडियो स्टेशन है और अकेला रेडियो स्टेशन होने के नाते हमारी हमें लगता है कि हमारी जिम्मेदारी भी कुछ ज़्यादा ही है। हमारा ट्रांसमिशन जो है, मतलब जो प्रसारण है, वो दस घंटे पर डे का है। सुबह हम छः से लेकर नौ बजे तक, शाम को भी छः से नौ बजे तक और दोपहर में ग्यारह बजे से लेकर तीन बजे तक हम प्रसारण करते हैं। हम लोग शिक्षा से संबंधित कार्यक्रम भी करते हैं, आम जनता से भी, और महिलाओं पर फोकस होने के ज़रिए जो हमारे कार्यक्रम होते हैं वो महिला स्वास्थ्य के विषयों को लेकर भी बहुत ज़्यादा होते हैं। हमने महिला स्वास्थ्य के विषयों पर उन विषयों को उठाकर बात की है जिन पर बात करना महिलाओं के बीच में भी बैन समझा जाता था। आज स्थिति ये है कि आज जो अगर हम बात करें कि मेंसेस हैं, पीरियड्स हैं, इन सब पर भी महिलाएं खुलकर बोलती हैं, बात करती हैं, लड़कियां बात करती हैं, अपनी समस्याओं को हमसे साझा करती हैं। इसके अलावा जैसे अभी हमने एक सीरीज़ की थी जो ख़ास तौर से थी बाल यौन शोषण पर आधारित। अगर हम देखें तो हमारे समाज के हर जगहों पर ऐसी बातें हो रही हैं, मगर इस पर फोकस भी किया जाता है, मगर शायद बात करने के लिए टैबूज़ हैं, बात करने के लिए बंधन हैं। उन सारे बंधनों को तोड़ के हमने बात की और न सिर्फ girl girl sexual girl child sexual abuse पे बात की, बल्कि जो मेल मेंबर्स होते हैं मेल चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ पर भी बात की। और लोगों ने थोड़ा सा शुरू में इनकार रहा, शर्म रही, पर उसके बाद बड़ा खुल के बात की। मतलब लड़कों ने भी अपने को इस तरह से साझा किया, शायद हम लोग भी उतनी उम्मीद नहीं कर रहे थे।
का अपना radio channel Voice of Azamgarh ninety point eight megahertz और मैं हूं आपकी दोस्त सुमैया खान।
खुशियाँ तुम्हारे आंगन की, खुशियाँ तुम्हारे आंगन की, कलियाँ तुम्हारे आंचल की, हम से ज़ीनत तुम्हारे जीवन की, हम बेटियाँ हम बेटियाँ हम बेटियाँ। पैदा हुए तो हम दहलीज़ मुस्कुराई, पैदा हुए तो हम दहलीज़ मुस्कुराई, हमारे आने से ज़िंदगी खिलखिलाई। मोहब्बतों का रंग हमने बिखेरा, मोहब्बतों का रंग हमने बिखेरा, हम बेटियाँ हम बेटियाँ हम बेटियाँ। एक कुल नहीं दो कुलों को हमने सजाया, एक कुल नहीं दो कुलों को हमने सजाया, देकर खून दिल ये जहां बसाया।
हम एक प्रोग्राम करते हैं बचपन एक्सप्रेस।
हम्म।
इसमें हम सब बच्चे मिलकर एक साथ, छोटे बच्चे जो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं उनको आगे बढ़ने के लिए कहते हैं, उनकी फैमिली से मिलते हैं, फील्ड में निकलते हैं, गरीब बच्चों से मतलब पूछते हैं कि बेटा पढ़ते हो कि नहीं, तो वो कहते हैं कि मेरे पास पैसा नहीं है, हम पढ़ नहीं सकते। तो उसकी फैमिली से मिलते हैं, जो हम पैसा खर्च करते हैं अपने बर्थडे पे या पार्टी वार्टी मनाते हैं, उसी पैसे हम दे देते हैं बच्चों के एडमिशन में, ताकि बच्चा पढ़ के आगे बढ़ मतलब निकले, दूसरे फील्ड में वो भी जाए।
अच्छा। अच्छा, और इसको आप रिकॉर्ड भी करती हैं?
हाँ, इसको रिकॉर्ड भी करते हैं बच्चे से, उसकी वॉइसों को लेते हैं, फिर अपने रेडियो स्टेशन में देते हैं ताकि दूसरा भी सुने कोई।
और यही कहानी लिखना और इंटरव्यू लेना।
इंटरव्यू लेना।
हाँ,
क्या सबसे अच्छा मजा क्या आता है करने में?
मज़ा हमें गांव-गांव जाकर और सबकी इंटरव्यू लेना वो अच्छा लगता है, सबकी रिकॉर्डिंग करना।
वो अच्छा। अच्छा।
मैं जब अपनी आवाज़ को रेडियो पे सुनती हूँ, मैं ही नहीं मेरे फैमिली में जो भी सुनता है तो उनको फ़ील होता है कि हाँ हमारी बच्ची कुछ कर रही है, और मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मेरे जितने फ्रेंड्स हैं सब लोग कहते हैं आज हमने तुम्हारी आवाज़ सुनी इस प्रोग्राम में, तुमने ये बोला। बराबर वो लोग कैच करते रहते हैं, सुमैया तुम आज कोई ऐसा प्रोग्राम बना रही हो? हमने कहा कि हाँ, तुम्हें कैसे मालूम, कर रेडियो हमने सुना था, तुम्हारी आवाज़ अच्छी लगी।
अब सवाल यह है कि अनजान शहीद में community radio लगाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, तो उस पर एक शेर याद आता है कि अंधेरों में सारा शहर खो रहा था, मुझे हर गली रोशनी बांटने दो। तो एक रोशनी की, एक शमा जलाने की एक कोशिश की गई जो इसके फाउंडर्स थे उनके ज़रिए कि तालीम के लिए उन्होंने एक इदारा तो खोल लिया, एक उन्होंने इंस्टीट्यूशन खोल लिया, मगर एक ज़रूरत ये थी कि जो लड़कियां यहाँ पर आ रही हैं, यहाँ की जो कम्युनिटी है, ख़ास तौर से अगर हम बात करें आ, महिलाओं की ही बात हम करें, क्योंकि ये पर्टिकुलर एक लेडीज़ के लिए, महिलाओं के लिए ही खोला गया, तो क्या उनको राइट टू चॉइस है? क्या वो पढ़ रही हैं तो उस पढ़ाई का वो उपयोग कर पा रही हैं? क्या उनकी पढ़ाई का मकसद सिर्फ इतना है कि हाँ ठीक है, घर ना बैठो, स्कूल चली जाओ और पढ़ लो और उसके बाद जहाँ कहा जाए शादी कर दी जाए? क्या वो अपने लिए या अपने बच्चों के लिए या अपने परिवार के लिए कोई डिसीज़न ले सकती? क्या वो अपने स्वास्थ्य जैसे मुद्दों पर भी, जो एक बहुत छोटी सी बात है, बात कर सकती है? क्या वो खुलकर अपनी आवाज़ को उठा सकती है? तो ऐसी तमाम सारी चीज़ें थी। तो उस वक्त एक चीज़ लगी गई कि एक मीडिया की यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जो यहाँ के बच्चों और ख़ास तौर से लड़कियों को आगे बढ़ने की कोशिश दे सके, उनको उनकी वॉइस दे सके और उनको एक छोटा सा फ़र्क समझा सके कि सिर्फ पढ़ने और पढ़ के कुछ गढ़ने में क्या फ़र्क है।